हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रोशन। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं झारखंड की फेमस रेसिपी अनारसा बनाने की रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बहुत ही आसान है बनाना, कुछ टिप्स का ख्याल रखना पड़ता है। पाँच घंटे के लिए हमने ये अरवा चावल को भिगो लिया था। आप इसे चौबीस घंटे के लिए भी भिगो कर रख सकते हैं, लेकिन हमने इसे सिर्फ धो कर के पाँच घंटे के लिए भिगोया हुआ है। और ज़्यादा भिगोने से क्या होता है और कम भिगोने से क्या होता है, आगे हम बताएंगे वीडियो में। तो सबसे पहले हमने इसको छान लिया है, पानी अलग कर लिया है हमने, और पंखे के हवा में आधे घंटे के लिए हमने इसको छोड़ दिया था। इसमें बिल्कुल पानी सूख चुका है, मॉइस्चर ख़त्म हो गया है। देख सकते हैं, चावल को सुखाना नहीं है, सिर्फ पानी को सुखाना है। तो इसको हम पीस लेंगे, मिक्सी के जार में हम डालते हैं और इसको अच्छा से पीस लेते हैं। तो इसमें पानी नहीं रहना चाहिए, बस इतना ही सुखाना है आपको। तो सभी को हमने पीस लिया है, बहुत अच्छा पीस चुका है। और किसी भी चावल को ऐसे आप पीसेंगे तो एक बार में नहीं पिसता है, इसको दो बार तीन बार पीसना पड़ता है। तो एक बार में इसको छानने में दिक्कत आ रहा है, हाफ हाफ करके हम छान लेते हैं। और छानने से जो मोटा बच जाता है उसको अलग रख लें और फिर से छानने के बाद इसको पीस लें। ऐसे ही करके हमने इसको तीन बार पीसा हुआ है, तभी जा कर के अच्छी तरह से पूरा हमने पीसा हुआ। ये छान कर जो बचा इसको दोबारा पीसेंगे, फिर छान कर बचा, फिर दोबारा, ऐसे तीन बार हमने इसको पीसा हुआ है। और ये बाइंडिंग बहुत अच्छा इस तरह से होता है। मुट्ठी अगर बांधेंगे तो इस तरह से होना चाहिए, इसमें मॉइस्चर इतना रहता है। तो अब हम चलते हैं कढ़ाई चढ़ाते हैं, और कढ़ाई हमने चढ़ा दिया है। और एक कप हम इसमें गुड़ डालते हैं। एक कप हमने चावल लिया था और एक कप हमने गुड़ लिया है, थोड़ा सा कम ही ये गुड़ है चावल से। और ऐसे हम हाफ कप पानी डालते हैं और इसको घोलने तक पका लेते हैं। इस तरह से तोड़कर हमने गुड़ को लिया हुआ है, बहुत अच्छा से ये घुल जाएगा गर्म जैसे जैसे होगा। ग्राम में अगर देखें तो अगर आप 500 ग्राम चावल का बनाते हैं तो आपको 400 ग्राम गुड़ लेना पड़ेगा, इतना मीठा बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। तो हम ये छान लिए हैं, इसमें इम्प्योरिटी जो रहता है उसको निकाल लिया है हमने। वैसे गुड़ में थोड़ा बहुत होता ही है, तो इस तरह से हमने इसको छान लिया, फ्रेश हो गया है। और अब हम इसको पकाते हैं अच्छी तरह से। ऐसे अगर आपको छानना नहीं है तो थोड़ा सा पानी कम भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने हाफ कप इसलिए डाला कि अच्छी तरह से घुल जाए और उसके बाद हम इसको छान सकें। तो इस तरह से ये झाग की तरह आ रहा है और चाशनी को आपको ध्यान देना पड़ेगा। और अभी ये हमारा तैयार नहीं हुआ है, ऐसे देखने में ही लग रहा पतला सा, तो फिर भी चेक कर लेते हैं इस तरह से। और चेक करने का पहचान हम आपको दिखाएंगे, पानी में डालने के बाद ये अलग-अलग हो रहा है तो इसका मतलब ये नहीं बना हुआ है। और पहले से ये चाशनी गाढ़ा दिख रहा है, पाग इसे बोलते हैं। तो ये गाढ़ा सा जो दिख रहा है, फ्लेम को लो रखें और चेक करें। इस तरह से देखने में भी गाढ़ा लग रहा है। और पानी में फिर से हम डालकर आपको दिखाएंगे।
ऐसे आप एक जगह इकट्ठा करें और इसको उठाएं तो ऐसे उंगली से या हाथ से ऊपर की तरफ ये उठ जाएगा, तो बिल्कुल परफेक्ट है। तो ये चाशनी हमारा बिल्कुल रेडी है, घुल नहीं रहा है, घुलना नहीं चाहिए। फ्लेम को लो ही रखें और लो फ्लेम पर चावल को ऐसे डालते जाएं आटे को और इस तरह से मिक्स करते जाएं और ऐसे ही आपको मिक्स करके इसको पकाना है। फ्लेम को ज़्यादा नहीं बढ़ाना। फिर से एक नज़र आपको दिखाते हैं, ये घुला हुआ नहीं है, परफेक्ट चाशनी है। ज़्यादा हार्ड भी चाशनी नहीं होना चाहिए और चाशनी को घुलना भी नहीं चाहिए, इकट्ठा हो जाना चाहिए। तो इसके लिए अनारसा के लिए बिल्कुल परफेक्ट होता है। तो इस तरह से ये गाढ़ा देख रहे हैं, ऐसे पकाते पकाते रिबन की तरह ये बनने लगा है, तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। और इसको अब हम निकाल लेंगे और इस तरह से हम ठंडा होने देंगे, तभी तो ये बनेगा। तो ऐसे हम अलग रख लेंगे तो बहुत जल्दी ये ठंडा होगा। पूरा ठंडा भी नहीं करना है, ऐसे इतना करना है कि हाथ से हम इसको पकड़ सकें। ऐसे देख सकते हैं ये ठंडा जैसे जैसे हो रहा बिल्कुल थिक सा हो गया है, गाढ़ा सा ऐसे। तो ये हमारा बनाने के लिए बिल्कुल रेडी है। ऑयल हमने ले लिया है हाथ में लगाने के लिए और इधर कढ़ाई में हमने ऑयल को गर्म कर लिया है। और ऐसे हाथ में ऑयल को अच्छी तरह से लगाएं और इस तरह से बनाते जाएं, हाथ में बिल्कुल नहीं चिपकेगा। और ऐसे बिल्कुल ये सॉफ्ट होता है, ऐसे हाथ से इधर उधर हो जाता है। ऐसे आराम से इसमें डालना है ऑयल में और इस तरह से ये फ्राई कर लेना है। बहुत जल्दी ये फ्राई हो जाता है। ये ऊपर की तरफ जब आ जाए इसको पलट लें, पलट कर थोड़ी देर के लिए छोड़ें और फिर से इसको निकाल लें। तो ऐसे ही सभी को हम बना लेते हैं। वैसे हम आपको बता रहे हैं कि चावल अगर 24 घंटे के लिए भिगोएंगे तो वो बहुत ही उससे अनारसा ये सॉफ्ट बनता है, और अगर इसको कम भिगो कर रखेंगे तो थोड़ा हार्ड सा बनता है। ये इसमें फ़र्क होता है। और अनारसा बहुत लोग का टूट जाता है तो वो चाशनी का प्रॉब्लम आता है, क्योंकि चाशनी अगर अच्छा से बनेगा तो बहुत अच्छा बनेगा। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें।